Hello friends, my name Ubaid, आप देख रहे हैं एक्सपेरिमेंट। Friends, आज की वीडियो में हम एक cooler बनाएंगे जिसे आप अपने android फ़ोन से चला सकते हो। और Friends, video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरी जितनी भी पहले की वीडियो हैं आप देखते हो तो उनको पूरा टाइम दिया करो, शुरू से लेकर लास्ट तक उनको देखा करो ताकि आपको फुल नॉलेज मिल सके। तो Friends, देखते हैं किस तरीके से बनाया गया है ये हमारा मिनी cooler AC। तो Friends, आप देख सकते हो मैंने हर शीट पर उसकी डायमेंशन लिख दी है और जिस डायमेंशन का वो पीस है उसके मैंने दो दो पीस काट लिए हैं। और ये तीन इंची दो सूत बाई तीन इंची वाला पीस है, इसको भी मैंने डबल काटा था और मैंने इसका पहले ही मिड पॉइंट निकाल कर इसका सर्कल काट लिया था। तो आप इसका मिड पॉइंट निकाल सकते हो, बहुत ही ईजी है। Friends, आपको ड्राइंग करना तो आता ही होगा, तो कंपास की मदद से बहुत ही ईजीली ये सर्कल निकल जाता है। और Friends, video को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए किस तरीके से हम इसकी बॉडी की मेकिंग कर रहे हैं। तो मैंने ग्लू गन का इस्तेमाल किया है बॉडी को चिपकाने के लिए। और Friends, इस बॉडी को चिपकाने के लिए आप फेविकॉल का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको उसमें वेट करना पड़ेगा। और अगर आप इसको बिल्कुल हैंड टू हैंड यूज़ करना चाहते हो, यूज़ में लाना चाहते हो, तो Friends उसके लिए फास्ट ग्लू आती है, उसका आप यूज़ कर सकते हो। तो Friends, मैंने यहाँ ग्लू का जो है कम यूज़ किया है, क्योंकि Friends ग्लू जो है कम इस्तेमाल करने पर भी अच्छा वर्क करती है। और Friends, आप देख सकते हो मैं नीचे का जो पोर्शन खाली छोड़ दिया है और आप ऊपर की तरफ का जो पोर्शन देखोगे साइड वाला, तो ये पोर्शन भी मैंने थोड़ा सा डाउन रखा है। तो Friends, अभी आगे आप देख लीजिए कि मैंने इसे किस तरीके से बनाया था और क्यों इसको मैंने डाउन रखा है। तो Friends, cooler की बॉडी पूरी तरीके से तैयार है, लेकिन ऊपर वाला पोर्शन जो है इसको अभी हमने छोड़ दिया है, अभी हम बाद में इसको कवर कर लेंगे। इसके बाद आपको जो है पीछे की तरफ इक्वल इक्वल लाइनें काटनी है, यानी बिल्कुल इकसार, ताकि आप वहाँ पर होल कर सको। तो होल करने के लिए सबसे पहले हमें निशान लगाने होंगे। तो इसके से मैं मार्क कर रहा हूँ, जगह जगह डॉट लगा रहा हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने चारों तरफ इस पर डॉट लगा दी है और ड्रिल की मदद से मैं इसमें हॉल कर लूँगा। वैसे फ्रेंड, एमडीएफ बोर्ड जो है काफ़ी हल्का होता है, अगर आपके पास ड्रिल ना भी हो तो भी काम चल जाएगा, लेकिन आपके पास प्रकार वगैरह होनी चाहिए तो उससे आप इसको हॉल कर सकते हो, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो आप देख सकते हो मैंने ड्रिल से इसमें हॉल कर दिए हैं। और Friends, इसका जो हमारा अब मैटर आता है, बहुत मेन मैटर है, ये जो हम इसका डाया निकालेंगे बीच का, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, इसको ज़रा ध्यान से समझें। तो मैंने इसका यहाँ बीच का जो मिड पॉइंट निकाल कर यहाँ मोटर रखनी है, मोटर रखने के लिए ये सिस्टम बनाया है। और Friends, इसको निकालने के लिए सिर्फ आपका ये जो फेस है, ये सर्कल है, इसका मिड पॉइंट निकालना पड़ेगा। और इसके बाद हम चूज़ करते हैं मोटर को। तो Friends, मोटर जो है हम यहाँ 5 वोल्ट का यूज़ करेंगे, जो सबसे बड़ा मोटर है आप देख पा रहे हो। और Friends, ये मोटर जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसके आरपीएम ज़्यादा हैं और ये काफ़ी ज़्यादा स्पीड से चलता है। और Friends, आप कोई छोटी मोटर का भी यूज़ कर सकते हो। और Friends, इसके बाद मैंने एक प्रोपेलर का यूज़ किया है, ये आपको मार्केट में पाँच रुपए की ईजिली मिल जाएगी। और Friends, अगर आप ये नहीं ले सकते तो मेरी एक वीडियो देख लीजिए, मैंने उसमें प्रोपेलर बनाना सिखाया है, वो वेस्ट मटेरियल से आपको फ्री में पड़ जाएगी।
और आपको सिंपली प्रोपेलर जो है मोटर की शाफ्ट पर फिक्स कर देना है। और Friends मैंने यहाँ पर इस शीट का मिड पॉइंट निकाल लिया है। तो आपको मोटर लगाने से पहले शीट पर जो है मिड पॉइंट निकालना है ताकि मोटर आपकी सीधी रहे, टेढ़ी ना हो। और Friends एक बार आप इसे और देख लीजिए किस तरीके से लगा है ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। और इसके बाद Friends आपको कोई भी ख़राब डाटा केबल का एक USB स्लॉट काट लेना है जो कि चार्जर के अंदर लगता है और उसकी सिंपली तरीके से वायरिंग कर लेनी है। मैंने इसमें लगा दिया है, प्लस में प्लस लगा दिया है और माइनस में माइनस इसको जॉइन कर दिया है। इसके बाद Friends मैं इस पर टेप लगा दूंगा ताकि ये कोई भी शॉर्ट सर्किट ना कर सके। और आप डाटा केबल जब काट रहे हों तो Friends इसको थोड़ी सी बड़ी काटें ताकि ये बिल्कुल छोटी ना पड़ जाए। और Friends आप सोच रहे होंगे कि मैंने ख़राब डाटा केबल का आपको सॉल्यूशन क्यों दिया है, तो Friends तो उसका सॉल्यूशन यूँ दिया है क्योंकि ख़राब डाटा केबल कभी भी दोनों तरफ से ख़राब नहीं होती, वो हमेशा जो चार्जर की जैक होती है वहाँ की साइड से ख़राब होती है, बाकी ऊपर की साइड से वो बिल्कुल सेफ़ रहती है। और आप नीचे वाला जो पोर्शन देख रहे हो वो मैंने खाली छोड़ दिया था। तो Friends वो मैंने इसलिए छोड़ा था, वहाँ पर हमें आइस चैम्बर लगाना है। और Friends आइस चैम्बर बनाने के लिए मैंने वेस्ट मटेरियल का ही यूज़ किया है। आप देख सकते हो ये डब्बे हैं खाली पीवीसी के, तो इनको हमें काट लेना है, या तो कटर की मदद से काट लेंगे या फिर ब्लेड की मदद से इसको हम काट लेंगे। और Friends काटने में आपको थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि ब्लेड जो है इधर उधर बहुत जल्दी हो जाता है, ये आपको काट भी सकता है, आपके हाथ पैर या उंगलियां आपकी काट सकता है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा ध्यान से इसका यूज़ करना पड़ेगा आपको। क्योंकि Friends इसमें जो वीडियो में दिखाया जाता है ये तो बहुत फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखाया जाता है, लेकिन आप अगर रियल में इसका यूज़ करोगे तो ये बहुत ज़्यादा शार्प होता है और आपके हाथ में लग सकता है। तो आप फिर आप बाद में मुझे ही कहोगे कि मैंने कोई आपको सॉल्यूशन नहीं बताया। और Friends यहाँ मैंने डब्बे को जो काटा था उसकी एक शीट बना ली है। तो मैंने इसको शीट को सीधा करने के लिए मैंने इस डब्बे को रिवर्स में मोड़ दिया था। जिस तरीके से आप देख रहे हो इस शीट को मैंने उल्टा मोड़ दिया था ताकि ये दोबारा अपनी यू शेप में ना आ सके, बिल्कुल इकसार सीधी हो जाए। तो एक दो बार करने पर जो ये शीट है बिल्कुल इकसार आ जाएगी। और Friends अगर आपसे ऐसा ना हो सके तो आपको इसको हल्की सी गैस की आंच पर सीधा कर लेना है, यानी थोड़ी सी आप इसको हीट दोगे तो ये पिघल कर सीधा हो जाएगा। और Friends आपके नीचे का पोर्शन जो है इसको जो है नाप लेना है, बिल्कुल इक्वल नापना है। और Friends इसके बाद यहाँ पर इसकी आप कटाई करनी है, ये कैंची की मदद से आप काट सकते हो। और इस शीट को आप एक बार फिक्स कर कर देख लें, चेक करके देख लें कि ये आपकी फिक्स आ रही है या नहीं। Friends मैंने चिपकाने के लिए ग्लू गन का ही यूज़ किया है क्योंकि Friends मेरे पास अभी फ़िलहाल में सॉल्यूशन नहीं है। और आप अगर इसको चिपका सकते हो तो फास्ट ग्लू बहुत ज़्यादा बेस्ट काम करेगी। और Friends अगर आपके पास इतना भी कुछ नहीं है तो आप इसको टेप से चिपका सकते हो। Friends आपके पास टेप तो मिल ही जाएगी। और Friends अगर आप टेपिंग का भी यूज़ करते हो तो टेपिंग का इस तरीके से यूज़ करना है क्योंकि ये हमारा आइस चैम्बर है तो ये बिल्कुल वाटरप्रूफ होना चाहिए। इसमें से बिल्कुल भी पानी या एक भी बूंद नहीं निकलनी चाहिए, वरना ये वाटर टैंक बिल्कुल आपका बेकार हो जाएगा और आपका जो ये बना बनाया cooler है Ac cooler, ये बिल्कुल बेकार हो जाएगा।
तो Friends हमारा आइस चैम्बर बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, तैयार हो चुका है और आप देख सकते हो मैंने इसको यहाँ फिक्स भी कर दिया है। इसके बाद ऊपर का जो पोर्शन हमारा रह गया था उसके लिए हम रूफिंग करेंगे, यानी इसकी जो एक शीट रह गई थी इसको यहाँ फिक्स करेंगे। फिक्स करने के लिए Friends मैं यहाँ ग्लू गन का यूज़ कर रहा हूँ और Friends यहाँ ग्लू गन आपको थोड़ी थोड़ी लगानी है ताकि ये बाहर ना निकल पाए। और इसके बाद Friends मैं एक ब्लेड की मदद से ग्लू जो बाहर ज़्यादा निकली हुई है उसको मैं काट दूँगा। तो हमारे cooler की जो लुकिंग है वो काफ़ी बेटर हो चुकी है। इसके बाद आपको एक एल्युमिनियम की जाली लेनी है और जाली को स्क्वायर में आपको काट लेना है। इस जाली को काटने के लिए Friends मैं कैंची का यूज़ कर रहा हूँ, इससे ईजीली कट जाती है। अगर आपके पास ब्लेड हो आरी का तो आप उससे भी इसे काट सकते हो। तो Friends आप देख सकते हो मैंने चौकोर जो है यानी स्क्वायर में इस पीस को काट लिया है। और Friends इसके बाद मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। आप देख सकते हो मैं कैंची की मदद से यहाँ इसको बार बार फिक्स कर रहा हूँ, यानी गोल गोल इसको काट रहा हूँ ताकि यहाँ पर ये फिक्स हो सके। तो Friends video में बने रहिएगा और स्टेप बाय स्टेप इसको देखते रहिएगा, कोई भी सीन आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि Friends आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको फुल नॉलेज मिलनी चाहिए। आपको कोई भी अधूरी नॉलेज मिलेगी तो उससे मेरा नुकसान है। और Friends मैंने इस जाली को फिक्स करने के लिए ग्लू गन का यूज़ किया है और यहाँ भी आपको ग्लू गन का सफाई के साथ यूज़ करना है ताकि ग्लू गन ज़्यादा बाहर ना निकल पाए। तो Friends जाली लगने के बाद हमारा मिनी Ac cooler काफ़ी बेहतर लुकिंग दे रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और Friends इस cooler को चलाने के लिए हमें ओटीजी का यूज़ करना है, क्योंकि Friends android फ़ोन में ओटीजी का ही यूज़ करके कोई भी आप डीसी मोटर या कोई भी LED Bulb जला सकते हो। तो Friends ओटीजी को कनेक्ट करने के बाद हम cooler को चेक करते हैं कि किस तरीके से वर्क कर रहा है। और Friends मैंने यहाँ ओटीजी को फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है और अंदर से एक ओटीजी का ऑप्शन होता है, उसे ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद आप देख सकते हो हमारा cooler अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। आपको इसे खूब अच्छी तरीके से देखना है कि किस तरीके से ये वर्क कर रहा है। और Friends मुझे नए नए इन्वेंशन बनाने का शौक़ है, तो ये भी मेरा एक नया इन्वेंशन है, तो आपको इसे इंजॉय करना चाहिए। और Friends ये आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। आपको कहीं भी जहाँ आपको बिजली नहीं आती हो या भाग जाती हो या टाइम बेटाइम पर आती हो तो आप इसका सिंपली यूज़ कर सकते हो। और Friends आप इसकी एयर को चेक कर सकते हो। मैंने यहाँ पेपर की कटिंग कर कर आपको दिखाया है इसकी हवा कितनी तेज़ है। तो Friends ये हमारा बिल्कुल तूफ़ान फ़ैन तो नहीं है, लेकिन एक बंदे के लिए काफ़ी बेहतर काम करेगा। तो Friends मेरी इस मेहनत का एक लाइक तो ज़रूर बनता है। और मेरे पुराने फ्रेंड अगर वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो उनके लिए Thank you so much, और जो न्यू फ्रेंड अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो उनके लिए भी Thank you so much. तो Friends आप मिनी Ac cooler को एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगले नए कंटेंट के साथ।